Hello everyone, how are you all? I hope you all are safe at your place. Welcome to the channel Physics Junction by TK Khural. Young's modulus of elasticity क्या होता है ये हमने अपनी प्रीवियस वीडियो में पढ़ा है। Young's modulus of elasticity क्या होता है? It is the ratio of normal stress to the longitudinal strain. हमारे पास यंग्स मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी की डेफिनेशन क्या है? It is the ratio of normal stress to the longitudinal strain within the elastic limit. अब हमने इस जो टॉपिक है उसके अंदर क्या करना है, हमने डिटरमाइन करना है यंग्स मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी किसका, वायर के material का। हमने वायर के material का जो यंग्स मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी है उसकी वैल्यू को फाइंड आउट करना है। और हमें ये पता है कि यंग्स मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी किसके इक्वल होता है, normal stress to the longitudinal strain. So हमने क्या किया है, इसे एक्सपेरिमेंटली परफॉर्म किया, इस एक्सपेरिमेंट को एक्सपेरिमेंटली हमने परफॉर्म किया। हमने उसके लिए क्या किया, Construction क्या ली है, हमने जो ये फिगर बनाई है उसकी Construction क्या है, हमने ले ली दो वायर्स जिनका जो material है वो सेम है, लेंथ भी सेम है और एरिया ऑफ cross-section भी सेम है। हमने क्या किया, दो वायर्स ले ली ए और बी, उनका जो length, area of cross-section और material दोनों वायर्स का सेम है। उसके बाद हमने क्या किया, इन दोनों वायर्स को साइड बाय साइड एक रिजिड सपोर्ट से कनेक्ट कर दिया, एक रिजिड सपोर्ट से सस्पेंड कर दिया दोनों वायर्स को। और इस, इस ये वाली जो वायर है हमारे पास, इनकी ओरिजिनल लेंथ है हमारे पास एल। इस वायर, इन जो वायर है इनकी जो ओरिजिनल लेंथ है हमारे पास वो है एल। उसके बाद हमने क्या किया है यहाँ पे कि हमारे पास जो वायर ए है, इस वायर को हमने नाम दे दिया रेफरेंस वायर का। ये है हमारे पास रेफरेंस वायर, और ये जो सेकंड हमारी वायर है इसको हमने नाम दे दिया एक्सपेरिमेंटल वायर का। हमारे पास जो वायर ए है इसे हमने नाम दिया है रेफरेंस वायर का, और इस रेफरेंस वायर के एंड पे हमने क्या किया है, एक पैन लगाया है जिसके अंदर हमने क्या किया है, वेट डाला है। और ये वेट क्यों डाला है ये मैं बताऊंगी अपनी जब हम इसकी वर्किंग करेंगे तब। उसके बाद हमने क्या किया, हमने सेकंड वायर ली है वायर बी, जिसको कि हम एक्सपेरिमेंटल वायर बोलेंगे, और इस वायर के ऊपर भी हमने एक पैन लगाया है और इस वायर के ऊपर भी हम क्या करेंगे, वेट को सस्पेंड करेंगे, वेट इसके अंदर डालेंगे। ए वायर जो है उस वायर के एंड पॉइंट पे हमने एक मेन स्केल लगा दिया है। ये है हमारा मेन स्केल जो एम नाम दिया है, ये है हमारा मेन स्केल, और ये क्या है हमारा वर्नियर स्केल।
हमारे पास ये जो स्केल है बड़ा स्केल, इसको हमने नाम दिया है मेन स्केल, और जो छोटा स्केल है हमारे पास इसी के ही साथ अटैच है, उसे हमने नाम दिया है वर्नियर स्केल का। अब हमने क्या किया है कि ये जो मेन स्केल है वो किसके साथ अटैच है, वायर ए के एंड के ऊपर अटैच है, near to the end, and के नियर हमने इसको अटैच किया है। और जो हमारा, अ, यहाँ पे, अ, जो बी पॉइंट है, बी, बी वायर है, बी वायर के एंड पे हमने एक पॉइंटर लगाया है। ये पॉइंटर हमने किसके साथ अटैच किया है, वर्नियर स्केल के साथ अटैच किया है। और ये वर्नियर स्केल किसके साथ अटैच है, मेन स्केल के साथ अटैच है। हमने यहाँ पे रेफरेंस वायर क्यों यूज की है, रेफरेंस वायर यूज करने का क्या रीजन है कि हम चाहते हैं कि हमारे पास किसी भी तरह की कोई भी एरर ना रहे। तो हमने क्या किया है, यहाँ पे रेफरेंस वायर यूज किए हैं ताकि हमारे पास जो वायर बी है वो रूम टेम्परेचर के अंदर अगर इसके अंदर कोई भी चेंज आता है तो हम क्या कर सके, कंपनसेट कर सके with the help of reference wire. With the help of reference wire हम क्या कर सके, इस वायर बी के किसी भी चेंज को कंपनसेट कर सकें जो रूम टेम्परेचर की वजह से आ सकता है। सो, अब हम स्टार्ट करते हैं इसकी वर्किंग। वर्किंग में हमारा जो फर्स्ट पॉइंट है वो क्या है, हमने सबसे पहले क्या करना है, इन वायर्स के किंक्स को रिमूव करना है। ए और बी वायर के किंक्स को रिमूव करना है। किंक्स रिमूव करने का मतलब कि कहीं से वायर मुड़ी है, तुड़ी है, कहीं से बेंड हो रखी है, कुछ भी है, हमने क्या करना है, इन वायर्स के जो किंक्स हैं उसको सबसे पहले रिमूव करना है। रिमूव हम कैसे करेंगे, ये जो पैंस हमने यहाँ पे लगा रखे हैं, इन पैंस में हमने क्या करना है, थोड़ा वेट डालना है ताकि वो क्या हो सके, जो वायर्स है एकदम से स्ट्रेट और एक दूसरे के पैरेलल हो जाए। हमने क्या करना है, इनके किंक्स को रिमूव करने के लिए इन जो पैन हमने एंड पे लगा रखे हैं इनके ऊपर, अ, वेट डालना है ताकि इनके जो किंक्स हैं वो रिमूव हो जाए और जो वायर है वो एकदम से स्ट्रेट और एक दूसरे के दोनों वायर्स एक दूसरे के पैरेलल हो जाए। ये तो है हमारा फर्स्ट पॉइंट। और हमने क्या करना है, जब हम ये वायर, वायर हमारी स्ट्रेट हो जाएगी, हमने क्या करना है, इनकी रीडिंग्स को नोट करना है मेन स्केल और वर्नियर स्केल में से। उसके बाद सेकंड पॉइंट क्या है, हमने क्या किया, हमने तो ये रेफरेंस वायर यूज की हुई है, ए वायर जो है हमने रेफरेंस वायर यूज की हुई है और बी जो वायर है हमारी मेन वायर है जहां पे हमें क्या करना है, एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करना है। हमने क्या किया है, सबसे पहले तो जब हमने इनको स्ट्रेट कर दिया है तब हमने क्या किया है, इन दोनों की जो रीडिंग्स है उनको नोट कर लिया मेन, मेन स्केल और वर्नियर स्केल की हेल्प से। उसके बाद हमने क्या किया है, बी जो वायर है इसके पैन में हमने क्या करना है, वेट पुट करना है। अब हमें इसका कोई रोल नहीं है अभी फिलहाल, इसका रोल कब आएगा कि जब हम इसके ऊपर वेट डालेंगे, ये जो वायर वो स्ट्रेच हो जाएगी, इसके अंदर चेंज आ जाएगा। वो चेंज को हमने देखना है कि पहली वाली रीडिंग और दूसरी वाली रीडिंग में क्या चेंज है वो हम हम स्टडी करेंगे। फिलहाल अभी इसका रोल नहीं, इसका रोल हमें सिर्फ चेंज देखने के लिए हम देख करेंगे। सो, अब हमने क्या किया है, जो बी वायर है, बी वायर के ऊपर हमने वेट डाल दिया। जब हमने वेट डाला बी वायर के ऊपर इसके पैन में, तब क्या हुआ, ये वायर क्या हुई, स्ट्रेच हो, हो गई है। तब वायर क्या हुई, स्ट्रेच हो गई। तो उस केस में हमारे पास क्या होगा, इस वायर के अंदर एक्सटेंशन आ जाएगी। बी वायर के अंदर हमारे पास एक्सटेंशन आ जाएगी। तो हमने सपोज कर लिया कि हमने जो वेट डाला है इसके अंदर वो एम वेट डाला है। हमने सपोज कर लिया कि जो बी वायर है उसके ऊपर हमने जो वेट डाला है वो है स्मॉल एम, और हमारे पास जो आर और एल है, हमने क्या लिया, स्मॉल are और स्मॉल एल जो है हमने इनिशियल रेडियस और इनिशियल लेंथ ले ली है वायर बी की। तो उसके बाद हमने क्या किया कि जब इसके अंदर एक्सटेंशन आ गई, तब इसके अंदर एक्सटेंशन आ गई बी वायर के अंदर, तो हमने क्या की, रीडिंग नोट कर ली। फिर हमने क्या करना है, जो हमारी पहले रीडिंग आई थी और जो हमारी सेकंड रीडिंग है, हमने उन दोनों को माइनस करके देखना है, तो हमें पता चलेगा कि हमारे पास कितनी एक्सटेंशन आई है, कितना चेंज आया है। सो अब हम इसको क्या करते हैं, मैथमेटिकली करके देखते हैं। सबसे पहले क्या होगा हमारे पास, और यहाँ पे जब हमने इसके ऊपर वेट डाला है तो इसके अंदर कौन सी स्ट्रेस आएगी, हमने किया है कि बी वायर के अंदर एक्सटेंशन किस फॉर्म में आएगी, एक्सटेंशन मींस लेंथ की फॉर्म में आएगी ना एक्सटेंशन, क्योंकि हमारे पास एक सिंपल वायर है। तो इसके अंदर कौन सी स्ट्रेस आएगी, हमने स्टडी की है स्ट्रेस के टाइप स्टडी की है, तो यहाँ पे कौन सी स्ट्रेस आएगी, यहाँ पे टेंसाइल स्ट्रेस आएगी। क्यों? क्योंकि यहाँ पे लेंथ की बात हो रही है। Change in length to the, हमारे पास जो चेंज आएगा लेंथ में वो क्या होगी, हमारे पास टेंसाइल स्ट्रेस लगी है यहाँ पे, तब हमें क्या मिलेगा, यहाँ पे एक्सटेंशन मिलेगी। तो यहाँ पे स्ट्रेस कौन सी अप्लाई हुई है, टेंसाइल स्ट्रेस अप्लाई हुई है। सो अब हम क्या करेंगे, इसको परफॉर्म करके देखेंगे इसका मैथमेटिकली वो कैसे हमें पता चले। सो यहाँ पे अब हमारा जो एरिया ऑफ cross-section होगा वायर बी का, ये है वायर बी, इस वायर बी का जो एरिया ऑफ cross-section होगा वो क्या होगा, पाई आर स्क्वायर. इसके ऊपर जो स्ट्रेचिंग फोर्स लगी है वेट अप्लाई करने के बाद वो कितनी होगी, एम जी। एम तो हमने लिया था ना कि हम वेट लेके चल रहे हैं उसका, कि हमने सपोज करो कि एम वेट उसके अंदर डाला है, तो एम जी हमारे पास क्या हो जाएगी, फोर्स हो जाएगी। उसके बाद हमारे पास जो नॉर्मल स्ट्रेस किसके इक्वल होता है, फोर्स अपॉन एरिया के इक्वल होता है नॉर्मल स्ट्रेस। तो नॉर्मल स्ट्रेस क्या है हमारे पास, फोर्स अपॉन एरिया। फोर्स क्या है हमारे पास, एम जी, और एरिया कितना है, pi r square. So M G over pi r square यहाँ पे हमें नॉर्मल स्ट्रेस मिलेगी। Then हमारे पास चेंज किस में आ रहा है, लेंथ में चेंज आ रहा है, क्या हो रही है, एक्सटेंशन हो रही है। It means कि लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन आएगी। लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन किसके इक्वल होगी, delta L by L, means change in length to length to the original length. अब यहाँ पे हमारे पास बात है यहाँ पे अब हमने निकालना है Young's modulus of elasticity. So Young's modulus of elasticity किसके इक्वल होता है? Normal stress to the longitudinal strain. तो नॉर्मल स्ट्रेस हमारे पास क्या है? M g by pi r square. Then longitudinal strain क्या है? डेल्टा एल बाय एल। तो डिनोमिनेटर में जाएगा तो ऊपर जाके मल्टीप्लाई में हो जाएगा। तो ये हमारे पास जो यंग्स मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी है वो हमने डिटरमाइन किया है। तो ये हमारे पास इसकी कंप्लीट जो वर्किंग और इसकी Construction है, इसकी थ्योरेटिकल पार्ट जो मैंने आपके सामने डिस्कस किया है। सो आई होप आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो मेरी वीडियो को लाइक करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और अपने ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना। And thanks for watching.